Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में ऑफलाइन फॉर्म फिल करके आपको हम बताने जा रहे हैं जो कि वैकेंसीज आउट की गई है केंद्रीय गोला बारूद डिपो से। इंडियन आर्मी का कैंप है जो कि पुलगांव महाराष्ट्र से आउट की गई है। वेरियस पोस्ट पर रिक्रूटमेंट निकाली गई है, जैसे कि tradesman mate and fireman ADC. और यहाँ पर क्वालिफिकेशन आप चेक कर सकते हैं, सैलरी स्ट्रक्चर ऑल इंडिया के किसी भी आप स्टेट से बिलोंग करते हो आप एलिजिबल हो, चाहे आप मेल हैं फीमेल हैं, आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। देखिए इसकी डिटेल्स वाली वीडियो मैंने पहले प्रोवाइड कर दी है, आप सबने नहीं देखी है। डिटेल्स वाली वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से देखिए। आज मैं इस वीडियो में फॉर्म कैसे फिल करनी है, साथ में ऑफलाइन फॉर्म है तो क्या क्या आपको यहाँ पे प्रिंट आउट निकालना, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको इसके साथ सेंड करनी होगी, किस पोस्ट से माध्यम से आपको भेजना होगा, सारी चीज़ें मैं डिस्कस करूंगा इसमें। तो जो भी कैंडिडेट फॉर्म फिल करने के लिए एलिजिबल है इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपसे कोई भी मिस्टेक ना हो, क्योंकि ऑनलाइन फॉर्म से ज़्यादा टफ होता है ऑफलाइन फॉर्म सेंड करना। आपको पता है कौन कौन सी चीज़ें आपको सेंड करनी होगी, एप्लीकेशन फ़ी का स्ट्रक्चर क्या होगा, क्या इन्वेलप का प्रयोग किया जाए, किस पोस्ट से भेजें, क्या क्या प्रिंट आउट निकालना है, डॉक्यूमेंट्स कैसे भेजें, फोटो कैसे चिपकाएं, फोटो कैसा होना चाहिए, काफ़ी सारा इशू होता है गाइज। तो चलिए इस वीडियो में सारी इशूज़ का सॉल्यूशन आपको यहाँ पर मिलने वाली। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी चैनल को अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर लीजिएगा ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट है वो आपको बराबर मिलती रहे। तो ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा success dilip का, वहाँ इस तरह की सारी पीडीएफ उपलब्ध होती है, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि इसी में अटैच है आपका ऑफलाइन फॉर्म। ये नोटिफिकेशन है, सारी चीज़ें डिस्कस किया हुआ वीडियोस में देख लीजिएगा। मैं डायरेक्टली यहाँ पे ऑफलाइन फॉर्म में आता हूँ, जो कि पेज नंबर 11, जो कि यहाँ पे अपेंडिक्स ये लिखा गया है, पेज नंबर 11 पे आपको आना है। और क्या क्या प्रिंट आउट आपको निकालना है ये पहले मैं बता देता हूँ। पहला पे, पेज नंबर 11 जो है उसको प्रिंट आउट आप निकाल लीजिएगा। उसके बाद पेज नंबर 12 यानी कि इसे भी प्रिंट आउट आप निकालिएगा। नेक्स्ट से आ जाता है आप सबके लिए पेज नंबर 13 एक्नॉलेजमेंट कार्ड, इसे भी आपको प्रिंट आउट निकालना है। नेक्स्ट है आपका पेज नंबर 14 यानी कि 14 कॉलिंग लेटर जो है इसे भी प्रिंट आउट निकालना है। तो बस यहाँ तक फोर इलेवन से लेकर 14 तक आपको प्रिंट आउट निकालनी होगी। आप इसे ब्लैक एंड वाइट में निकालिएगा क्योंकि कलर से निकालने का कोई मतलब नहीं बनता है। होपफुली ये पता चल गया प्रिंट आउट क्या निकालना है। चलिए अब मैं बताऊं फिल आपको क्या करना है। सबसे पहला प्रोसेस यहाँ पर रिक्रूटमेंट नोटिस नंबर बताया जा रहा है। तो सबसे पहले हेडिंग में आपको आना है और रिक्रूटमेंट नोटिस नंबर आपको दिखाई देगा, यही चीज़ें वहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर जो कि इस जगह पे आपको एंटर करनी होगी। ब्लू एंड ब्लैक पेन का यूज़ कीजिएगा आप। उसके बाद पोस्ट अप्लाइड फॉर, आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पे अपना नाम फिल करें कैपिटल लेटर में, फादर्स नेम फिल करें और फादर्स नेम के बाद अपना डेट ऑफ बर्थ फिल करें। डेट ऑफ बर्थ में आपका अभी टोटल एज कितना हो रहा है, अपना एज जरूर एंटर कीजिएगा अपने ईयर मंथ और डेज कैलकुलेटर से निकाल के।
नेक्स्ट है यहाँ पे एड्रेस, तो यहाँ पे क्रॉसपॉन्डेंस एड्रेस और यहाँ पे परमानेंट एड्रेस, यानी कि प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों आपको फिल करनी होगी। यहाँ पे क्वालिफिकेशंस की डिटेल्स आपको फिल करनी होगी। सबसे पहले टेंथ की, आईटीआई की या फिर ट्वेल्थ की आपने जो भी किए हैं सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन कर दीजिएगा। नेक्स्ट है कैटेगरी विच फॉर अप्लाइड, किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं यहाँ पे टिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे पी एच एस एम जो भी आप इसे भी टिक करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे बताया जा रहा है कि अगर आप एक सर्विसमैन है तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो इसकी डिटेल्स छोड़ दीजिएगा। अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो ये डिटेल्स आपको फिल करनी होगी। Whether registered with ex employ, जो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में अगर आप रजिस्टर्ड हैं तो यस करना है, नहीं है तो नो कीजिएगा। अगर यस हैं तो उसकी रजिस्टर्ड यहाँ पे नंबर आपको देनी पड़ेगी। अगर कोई सेंट्रल गवर्नमेंट में कोई सर्विस है आपकी तो यहाँ पे यस नो कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देना होगा ऑफिस डिटेल्स, एम्प्लॉयर आईडी वगैरह। यहाँ पे डिक्लेरेशन है, पोस्ट डेट जब आप करेंगे और प्लेस यहाँ पे लिखना है, अपना सिग्नेचर कीजिएगा। फॉर ऑफिस यूज ओनली, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आप कोई भी चीज़ मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। एक्नॉलेजमेंट कार्ड है, यानी कि एक आपका जो इस तरह से एक्नॉलेजमेंट कार्ड बन के आएगी। फॉर कॉलम आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे अपना नाम, date of birth, father's name, address वगैरह जो चीज़ें आपने ऊपर फिल किए हैं सेम यहाँ पे फिल करेंगे। रीजन ऑफ रिजेक्शन वगैरह सारी चीज़ें की मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, बस यहीं तक आप फिल कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे सिग्नेचर कीजिएगा और यहाँ पे सिग्नेचर करने के लिए छोड़ दीजिएगा। नेक्स्ट आ जाता है कॉलिंग लेटर। यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर आप फिल कीजिएगा और यहाँ पर देख सकते हैं, सॉरी आपको ये ज़रूरी नहीं है फिल करने का, ये सब चीज़ें यहाँ पे यहाँ पे कोई भी छेड़खानी मत कीजिएगा। नेक्स्ट अब फ़ोटो की बारी आती है, कोई भी छेड़खानी यहाँ पर नहीं करनी है, याद रखिएगा। कॉलिंग लेटर में आपको कुछ भी नहीं लिखना है, ऊपर आना है और ऊपर आने के बाद मैंने बताया कि अब आपको फ़ोटो पेस्ट करना है। फ़ोटो आपका कलर फ़ोटो होना चाहिए, बैकग्राउंड ब्लू एंड वाइट कैसा भी हो, लेकिन कलर बैकग्राउंड नहीं होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा। ज़्यादा पुराना फ़ोटो आपका नहीं होना चाहिए। फ़ोटो चिपकाने के बाद उस पर सिग्नेचर करना है फ़ोटो पे। अब सिग्नेचर ऐसा करना है कि आधा सिग्नेचर बाहर हो और आधा सिग्नेचर अंदर हो। मान लीजिए कि मैं फ़ोटो चिपकाया हूँ और इस पर सिग्नेचर करना चाहता हूँ, तो इस तरह से सिग्नेचर कर दूँगा, आपका जो भी सिग्नेचर होगा ये हो जाएगा सिग्नेचर। सेम फोटो जहाँ पर भी लगाओ, ये आपका एक्नॉलेजमेंट कार्ड में भी फ़ोटो लगेगा, कॉलिंग लेटर में भी फ़ोटो लगेगा। तो होपफुली इस तरह से आपका तीनों जो प्रोसेस है इसमें टोटली आप फिल कीजिएगा। पता चल गया एप्लीकेशन फॉर्म में क्या क्या आप फिल करनी है, सब चीज़ें फिल हो जाएगी। सिग्नेचर कर लीजिएगा, प्लेस मेंशन कर दीजिएगा। उसके बाद आपको कोई भी रजिस्टर्ड ऑफिस या फिर स्पीड पोस्ट के ज़रिए, रजिस्टर्ड पोस्ट ऑफिस लीजिएगा या फिर स्पीड पोस्ट क्या जनरल पोस्ट से भी अप्लाई कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। बट उससे होता क्या है कि कई बार अधिकतर वो देर लगाती है और आप चेक नहीं कर सकते हैं कि मेरा लेटर पहुंचा कि नहीं पहुंचा। और स्पीड पोस्ट अगर आप करते हैं तो आपको हर दिन की पल पल की उस पर अपडेट मिलती रहेगी, आप खुद चेक कर पाएंगे कि मेरा जो डिलीवर हुआ कि नहीं हुआ। अब उसमें आपको लेना है तीन प्रकार का एनवेलप। <clears throat> इनवेलप मैं इनवेलप बता देता हूँ किससे लगे, तीन प्रकार का तीन इनवेलप लीजिएगा। फर्स्ट इनवेलप में आपके जितने भी सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, फॉर्म है, उसको फिल करना है और इन्वेलप को एक बड़े वाले इन्वेलप में आपको सेंड करना होगा। और एक्स्ट्रा इन्वेलप आपको एक्स्ट्रा केवल ब्लैंक इन्वेलप एक आपको सेंड करनी होगी वहाँ पर, मैं बता रहा हूँ किस लिए। और ये एड्रेस है, इस एड्रेस पे आपको सेंड करनी होगी। स्पीड पोस्ट के ज़रिए ही सेंड कीजिएगा तो मेरे हिसाब से आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा। आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं ये सारी पोस्टें आपको वहाँ पे मेंशन करनी होगी ऊपर वाले इन्वेलप पे। देखिए यहाँ पे फॉलोइंग डॉक्यूमेंट्स आपके जो भी हैं वो मैं बता रहा हूँ क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको भेजना होगा। एक साइज़ है ट्वेल्व इंटू एटीन सेंटीमीटर का, आप बोलिएगा दुकान में तो इन्वेलप ये आपको दे देगा वहाँ पे, या फिर स्पीड पोस्ट में जाइएगा तो वो भी आपको दे देगा इन्वेलप। इन्वेलप आपको ब्लैंक इसलिए भेजना है कि, कि कॉल लेटर आपको जो भेजा जाएगा ना आप ही के इन्वेलप में यहाँ पे भेजा जाएगा उसी में, तो इसलिए आपको एक्स्ट्रा इन्वेलप आपको देना होगा। और पच्चीस रुपये का पोस्टल स्टैंप आपको लगवा लेना है इन्वेलप में, ये ध्यान रखिएगा। जब आप फॉर्म फिल अप्लाई कर रहे हैं, जब आप सेंड करेंगे तो उनको बोलिएगा स्पीड पोस्ट में जाकर पच्चीस रुपये का आपका पोस्टल स्टैंप जो है वो लगवा देगा। फिर आपके जितने भी do not forward, याद रखिएगा कोई भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट नहीं सेंड करना है, सबकी जेरोक्स कॉपी और सेल्फ अटेस्टेड। अब सर्टिफिकेट कौन सा होगा, कोई बर्थ सर्टिफिकेट है तो सेंड कीजिएगा, नहीं तो टेंथ की मार्कशीट या फिर एडमिट कार्ड भी सेंड कर सकते हैं। उसके बाद मेडिकल सर्टिफिकेट है, रजिस्टर्ड मेडिकल जो कि फिजिशियल फिटनेस के द्वारा, तो उसके आपको दे सकते हैं। कास्ट सर्टिफिकेट आपका जो भी होगा वो देना है आपको। एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस के सर्टिफिकेट यानी कि जो भी टेंथ की सर्टिफिकेट, मार्कशीट, आईटीआई की टोटल मार्कशीट सर्टिफिकेट या फिर ट्वेल्थ की टोटल मार्कशीट और सर्टिफिकेट। कोई डिस्टेंस सर्टिफिकेट है जबकि डिस्चार्ज सर्टिफिकेट एक्स सर्विसमैन वाले वो देंगे। देख सकलिएगा कोई पीएच कैंडिडेट हैं तो वो फिल कर सकते हैं। अगर आप जम्मू कश्मीर यूटी या फिर नॉर्थ ईस्ट कैंडिडेट से आप बिलोंग करते हैं तो उनकी डोमिसाइल सर्टिफिकेट सेंड करनी होगी। इसलिए मांगा वहाँ पे जाता है क्योंकि उसकी लास्ट डेट थोड़ी सी ज़्यादा है, अट्ठाईस दिन का टाइम मिला है और आप इक्कीस दिन तक हाईली अप्लाई कर सकते हो, सेंड कर सकते हो, इसीलिए। और पासपोर्ट साइज़ आपको देना है थ्री एडिशनल पासपोर्ट साइज़। जो फोटो आप चिपका कर भेजोगे वो तो है ही है, साथ में एक्स्ट्रा आपको तीन पासपोर्ट साइज जो आपने पहले उसमें चिपकाया डॉक्यूमेंट्स में उसको एक्स्ट्रा तीन कॉपी आपको सेंड करनी होगी। बस इतना सही प्रोसेस है। अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो नॉन क्रीमी लेयर या फिर क्रीमी लेयर की नॉन क्रीमी लेयर की तो उसकी सर्टिफिकेट देनी होगी। कोई जॉब्स आप करते हैं तो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपको वहाँ पे सेंड करनी होगी। सारी चीज़ें जेरोक्स सबके नीचे सेल्फ अटेस्टेड है। तो गाइस कैसे भेजनी है, कैसे फिल करनी है, सारी चीज़ें मैं डिस्कस कर चुका हूँ। फिर भी कुछ एक्स्ट्रा डाउट हो कमेंट कीजिए, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। वीडियो यूजफुल लगी हो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करें और चैनल पे नहीं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।